गाइस ट्रेडिशनली सिड्डू को घी के साथ खाया जाता है बट अगर घी ना हो तो आप इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं।
हेलो?
<laughs> हेलो दादी जी वो जैसे फ़ोन पे नहीं बोलते हेलो।
हेलो। मैं देख नहीं है ये है आटे के।
हम्म। अब बस जैसे ही बन के तैयार होते हैं फिर दिखाता हूँ आपको। तो गाइस जैसा कि आपको पता है कि मैं कुछ दिनों से दादी जी के पास आया हुआ हूँ तो बहुत लोग कमेंट करके बता रहे हैं कि जो हिमाचली डिश होती है ना जो कि मेरी फेवरेट है पर्सनली सिड्डू बोलते हैं उसको तो वो कैसे बनाया जाता है तो मेरी दादी अभी बना ही रहे हैं वो तो चलो आपको दिखाता हूँ। दादी जी हेलो बोलो।
हेलो?
<laughs> हेलो दादी जी बोल रही है फ़ोन पे नहीं बोलते हेलो।
हेलो।
तो गाइस ये जो है ना ये किस चीज़ की है दादी जी?
ये गुटी है ना।
गुट्टी किस तरह की?
साढ़े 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 हम बोलते हैं अपनी भाषा में साढ़े ना। साड़ी है।
अच्छा साड़ी।
हाँ।
साड़ी मैं बता दूँगा आपको क्या होती है लगा दूँगा मैं यहाँ पे आपको पता लग जाएगा। इसको पीसा है हमने जो उसके अंदर गुट्टी होती है और इसमें क्या क्या डालना होता है दादी जी?
प्याज मिर्च नून नमक।
हाँ नमक।
हम्म
फिर चम्मच से जो आपने वो बनाया होगा ना स्टफिंग के लिए वो रखेंगे इस तरह से जैसे दादी जी ने रख अब कुछ इस तरह से बनाएँगे इसको देखो।
हम्म हम्म
जैसे पूरे मतलब जैसे मोमोज बनाए जाते हैं ना वैसे ही।
हम्म वैसे बनाते हैं।
हम्म, बस साइज़ में ज़्यादा बड़े होते हैं और ये मैदे के नहीं बनते।
मैं देख नहीं है ये है आटे के।
हम्म अब देखो इस तरह से।
ऐसा। जैसी बाल की मिंडी बनाते हैं ना।
बाल की मिंडी वो क्या होता है?
ऐसी बनाते हैं बाल में भी आजकल लड़कियाँ।
अच्छा बाल में भी हाँ जो लड़कियों के बालों का डिज़ाइन।
हाँ। हाँ।
और अब आते हैं हम कि ये बनते किस चीज़ में। जैसे मोमोज बनाते हैं ना यहाँ देखो हमने इस पे पानी रख दिया है। अब ये सारे इस पे चढ़ाए जाएँगे एक के ऊपर एक मंजिल फिर इसको इसमें आग जलाई जाएगी फिर ये पानी जो है उबलेगा फिर ये पक जाएँगे। और ताकि ये नीचे चिपके ना इसके लिए दादी जी ने यहाँ पे हाँ
तेल लगाया है इसमें। तेल लगाया है नहीं चिपके। कड़ा।
देखो फिर ये चिप चिपकेंगे नहीं अब इस पे।
हाँ। नहीं।
तो इस तरह से बनाया जाता है। अब मैं दिखाऊँगा कि जब ये बन के तैयार होता है कैसा बनता है।
घी के साथ खाते हैं इनको।
और हाँ घी के साथ खाया जाता है इनको। तो आप घर पे बना के ज़रूर खाना।
घी लस्सी भी।
मेरे बताने का मकसद यही है कि आप लोग इसको घर पे बनाओ एक बार। टूरिस्ट जो बाहर से आते हैं ना वो ये वाली डिश बहुत पसंद करते हैं हिमाचल की। मेरी दादी को थोड़ा मतलब आदत नहीं है गाइस फ़ोन पकड़ने की। तो मेरी दादी को पता ही नहीं है कि कैसे पकड़ते हैं इसको। इतना काफ़ी है दादी? और बड़ा?
अरे और डाल थोड़ा। ये बिल्कुल छोटा हुआ।
इतना?
हाँ। बड़ा जैसा कर थोड़ा। हाँ।
हम्म।
हाँ।
ऐसे।
हाँ। सच?
हम्म।
अरे इस आटे को लगा इसमें ऐसे थोड़ी नहीं होता है। हाँ ऐसा।
हम्म।
हाँ हो गया हो गया काफ़ी हो गया।
अच्छा। अब करना इसको ऐसा।
हाँ।
अब बेल हाथ से। हम्म ऐसे डाल।
ऐसे।
हाँ हाँ अब डाल इसका।
हाँ। अब लगाएंगे हम इसको स्टफिंग।
हाँ हो गया हो गया काफ़ी हो गया।
हो गया। अब इसको यहाँ से नमस्ते करेंगे हम,
अब हाँ। चल चल ठीक है अब। हाँ हाँ अब हाँ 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 ज़्यादा ज़्यादा करना ऊपर इनको।
ऐसा। अब यहाँ पे ऐसा ऐसा, अच्छा।
हाँ ज़्यादा ज़्यादा डाल।
हम्म।
हम्म,
अब यहाँ से मुड़ना ऐसा, अब
हाँ यहाँ थोड़ा डाला है ज़्यादा कर। हाँ ऊपर भी कर ज़्यादा ज़्यादा थोड़ा।
ऐसा,
यहीं तेरे हाथ के पास। हाँ ये हाँ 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 यहाँ से मुड़ ऐसा।
यहाँ से मोड़ो।
हाँ ये बन गया सिड्डू। <laughs> ये बहुत अच्छी बनाई यार ते सच में देख वाला कैसे फिर हाँ अच्छी बनाई, बहुत अच्छी बनाई।
सच में बहुत अच्छी लग रही है, पहली बार बनाया मैंने ये। आई दादी जी ने सिड्डू बनाना सिखा दिया आज।
ये ये होगा।
ये वाला नहीं है शायद, नीचे वाला।
हाँ सब हो गया।
तो गाइज यहाँ पे देखो आग जल चुकी है। अब बस जैसे ही बन के तैयार होते हैं फिर दिखाता हूँ आपको। मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप लोगों को दिखा रहा हूँ रेसिपी यहाँ पे। अगर आप लोगों ने बना के खाई नहीं और फिर मेरे को बताया नहीं कि कैसा बना था, तो अब भाई मैं अगली बार किसी भी डिश की वो नहीं दूंगा, रेसिपी नहीं दूंगा।
एक डैया चिल्ली लम्बी में।
तो गाइस जब तक बन रहा है अंदर तब तक मैं और दादी बाहर बैठेंगे यहाँ पे। यहाँ पे एकदम ठंडा और चिल्ड है। तो गाइस आप देख सकते हैं फाइनली सिड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। फिर से बोल रहा हूँ, इतनी मेहनत करके दिखा रहा हूँ, घर पे बना के ज़रूर खाना और बताना कि कैसे थे, क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मैं अगली बार नहीं दिखाऊंगा कोई भी रेसिपी आपको हिमाचली डिश की। तो ये है भाई।
राम तेरी माया है जो कुछ है, तू ही है जगत का दाता, हे मालिक तू ही जन, हे भगवान, हे परमेश्वर, तेरा है सब कुछ। मेरा परिवार सुख संतोख रखना।
तो गाइज यहाँ पे ऐसा ट्रेडिशन रहता है कि खाना खाने से पहले सबसे पहले भगवान को भोग चढ़ाते हैं। भोग चढ़ाने का मतलब कि चढ़ावा चढ़ाते हैं, तभी हम खाते हैं, नहीं तो हम खाते नहीं है।
चल अग्नि माता
सबके घर में होता है मेरे। तो देखो गाइज ये बन गया है सिड्डू, ये है इसके साथ घी। गाइज ट्रेडिशनली सिड्डू को घी के साथ खाया जाता है, बट अगर घी ना हो तो आप इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं, या सॉस के साथ।
नहीं
तो ट्रेंड चला दिया, बट वैसा कुछ भी नहीं है। सॉस के साथ तो मेरे को अच्छा भी नहीं लगता, सबसे बढ़िया लगता है घी के साथ, दही के साथ भी खा सकते हो आप। तो फिर भाई करते हैं शुरू कुछ इस तरह से। अब इसको भाई अगर तोड़ने के बाद ये आप देख सकते हो इस तरह से कुछ इसमें स्टफिंग ब्लेंड हो जाती है। डिप करो, यही है, ये कर दूंगा मैं खुद ही अब।
हाँ।
तो गाइस खाना वाना खा लिया है। यहाँ पे जो गद्दे है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और एकदम शांति है यहाँ पे, नींद इतनी अच्छी आने वाली है ना, बट फिलहाल मैं सो नहीं सकता अभी, अभी एडिटिंग भी करनी है।
महाभारत लगा फिर माइन ने।
मेरी दादी धार्मिक चीज़ें ही देखती हैं। तो गाइज़ ये था आज का ब्लॉग। आई होप आपने एंजॉय किया होगा इसको। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो। Thank you so much for watching आज की वीडियो। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, have a good day, bye.
I don't understand why you're thinking no.